हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका हमारे न्यू वीडियो में। तो यार आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे अपने घर की बिजली बिल कैसे चेक करें। देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैं ऐसी बात नहीं कर रहा हूँ कि आपको किसी वेबसाइट पर जाने को कहूँगा और वहाँ पर चेक कीजिए, आधार कार्ड नंबर डालिए, ऐसा कुछ नहीं, ठीक है। आज मैं बताऊंगा अगर आपके घर में बिजली है, ठीक है, और आपने बिजली कनेक्शन लिया हुआ है तो आप जो है कितने रुपए बिजली बिल के तौर पर यूज़ करते हैं, कितने वाट आप एक मंथ में यूज़ करेंगे तो आपको कितने रुपए देने पड़ेंगे, ठीक है। आप फिजिक्स के फॉर्मूले से पता कर सकते हैं कि हाँ मेरे घर में इतना जो है बिजली यूज़ होता है और हमें इतना बिजली यूज़ होने के लिए इतना रुपया देना पड़ेगा, ठीक है। कैसे ज्ञात करेंगे इसको, यहाँ पर चलिए हम लोग आज फाइंड करते हैं एकदम जो है वो फिजिक्स के फार्मूले के तौर पर। देखिए सबसे पहले जो हमें ये काउंट करना होगा कि आपके घर में कितना बिजली यूज़ होता है। जैसे मान लीजिए आपके घर में, ठीक है, मान लीजिए तीन फैन है, ठीक है, तीन सीलिंग फैन है, तो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ फैन। अब देखिए यहाँ पर एक चीज़ और है कि तीन फ़ैन होंगे वो कितने कितने वाट के हैं। तो मान लीजिए यहाँ पर एक फ़ैन है जो आपका मिलेगा जो है वो सत्तर वाट के आसपास का होगा, ठीक है। तो यहाँ पर तीन फ़ैन कितने हो जाएंगे, सात दो सौ दस वाट का, ठीक है, कितना, दो सौ दस वाट, ठीक है। और ये कितने घंटे चले, ये भी टाइमिंग, जैसे मान लीजिए आपका मतलब रात में, अभी तो गर्मी ही स्टार्ट हुआ है, तो रात में लगभग आपके जो है वो पाँच घंटे मैक्सिमम मान लेते हैं, ठीक है, पाँच हॉर्स, ठीक है, पाँच हॉर्स मान लिए। अब यहाँ पर देखिए और चीज़ें भी है, फैन तो ही चलेगा नहीं, टीवी भी है, ठीक है, क्या है, टीवी भी चलते हैं ना। तो यहाँ पर हम मान लेते हैं जो है वो टीवी, ठीक है, एक टीवी है, टीवी, टीवी कितना देर चलेगा लगभग, मतलब कितने वाट का है उसको पहले जानेंगे। तो मान लीजिए टीवी कितने वाट का होता है, दो सौ वाट मान लीजिए, ठीक है, दो सौ वाट। तो यहाँ पर ये दो सौ टोटली कितना होगा, दो सौ वाट है। और घंटे में कितना हुआ, एक घंटे कितना चला, मैक्सिमम आप पाँच घंटे तो मान लीजिए पूरा, मतलब दिन का मिलाकर और रात का मिलाकर पाँच घंटे, सॉरी पचास घंटे हो गया, पाँच घंटे ही मान लीजिए, ठीक है। बाकी अगर आपके घर में वॉशिंग मशीन है, ठीक है, एक वॉशिंग मशीन, वॉशिंग, ठीक है, मशीन, तो वॉशिंग मशीन आपका नहीं ज़्यादा तो कम से कम चार सौ वाट की होगी, चार सौ वाट की होगी, ठीक है। अगला है आपका यहाँ पर टोटली इसका चार सौ वाट ही हुआ ऐसे। उसके बाद ये कितना देर देर यूज़ होता है, मान लीजिए आप एक घंटे, ठीक है, एक घंटे यूज़ करते हैं एक दिन में, ठीक है। अब यहाँ पर अगले दिन, ठीक है, अगला और भी कुछ होंगे जो आप यूज़ करते होंगे, जैसे मान लीजिए आप क्या यूज़ करते हैं, इस्त्री यूज़ करते हैं, ठीक है, प्रेस, यानी कि एक इस्त्री, इस्त्री, इस्त्री यूज़ करेंगे लगभग यहाँ पर ये होगा आपका लगभग डेढ़ सौ वाट का, है ना, मतलब मान कर मैं चल रहा हूँ, ठीक है, आपका जितना भी होगा आप वहाँ पर उतना डालेंगे आप अपने उसमें, ठीक है, चेक कर लेंगे कि, कि कितने कितना का है, हम यहाँ पर मान कर चल रहे हैं फिलहाल। डेढ़ सौ वाट टोटल इसका भी होगा डेढ़ सौ वाट, ठीक है। और यहाँ पर ये कितना देर चलता है, ये भी एक घंटे मान लीजिए, ठीक है, एक घंटे हो गया। अब, अब कितना करेंगे यहाँ पर, और भी क्या चीज़ आपके घरों में यूज़ होती है, ठीक है, तो आपका, आपके घरों में और कौन सी चीज़ें हैं वो यूज हो सकती हैं। बाकी आपका दोस्तों अगर आप मोबाइल वगैरह भी चार्ज करते हैं तो इसके लिए भी यहाँ पर हम मान लेते हैं मैक्सिमम मोबाइल जो है मोबाइल से की करी गई चार्ज, जो मतलब खपत किया गया वाट लगभग सौ वाट ही मान लेते हैं, ठीक है, सौ वाट। तो सौ वाट इसका भी टोटल सौ वाट हो गया, ठीक है। और यहाँ पर जो इसका जो है कितना घंटा हो गया, हाँ एक घंटे में मान लीजिए, नहीं एक घंटे में नहीं, एक ही घंटे मान लीजिए, ठीक है, इसका भी एक घंटे मान लीजिए। अब यहाँ पर और आपके घरों में बल्ब वगैरह भी जलते होंगे, तो टोटली आपके अब तो एलईडी का फैशन हो गया, पाँच पाँच छः छः वाट की एलईडी आ रही है ना, तो वहाँ पर उसको भी हम लोग मान लेते हैं कि लगभग आपके घर में पाँच एलईडी जलेंगी, पाँच नहीं दस मान लीजिए, ठीक है, दस एल ई डी। तो दस एल ई डी अगर दस दस वाट की है तो यहाँ पर सौ वाट ये भी हो गया, कितना हो गया, सौ वाट, टोटली यहाँ पर भी हो गया सौ वाट, ठीक है, अरे भैया सौ वाट। और ये कितनी देर तक जल रही है, ये भी मैक्सिमम आपके अगर दिन में जलाएंगे तो यहाँ पर अप्रोक्स आप मानकर चले एट घंटे, आठ आवर्स, ठीक है। अब इसका हम लोग टोटल करेंगे, ठीक है, टोटल करेंगे, क्या करेंगे, यहाँ पर जितने भी सारे होंगे वो उसको टोटल करेंगे। जैसे वाट में कितना टोटल हुआ, टोटल वाट यहाँ पर हम लोग करके करते हैं, देखिए यहाँ पर इसको जोड़ेंगे जो भी होगा, ठीक है, तो यहाँ पर आएगा आपका ज़ीरो, फिर हो जाएगा यहाँ पे एक है, एक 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 एक, और यहाँ पर ये पाँच है, पाँच एक छः, छः हो गया, ठीक है, और यहाँ पर दो दो चार और चार आठ, एक नौ, एक दस और एक ग्यारह, ठीक है, यहाँ पर हो गया ग्यारह, इतना वाट, ग्यारह मतलब ग्यारह सौ साठ वाट आपने यूज़ करा। अब आपका टाइम कितना हो गया, मतलब घंटे कितने हो, पाँच पाँच दस, एक ग्यारह बारह तेरह, तेरह आठ कितना हो गया, तेरह आठ आपका हो गया इक्कीस, यानी कि ट्वेंटी वन हार्स हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज़ और है कि आप इसे कितने दिन के लिए निकालना चाहते हैं, एक महीने के लिए निकालना चाहते हैं या फिर एक मतलब आप बीस दिन का निकालना चाहते हैं या एक साल का निकालना चाहते हैं, उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर लिख लीजिए। तो हम मान लीजिए एक महीने का निकालेंगे, कितना, वन मंथ का, ठीक, वन मंथ का निकालेंगे तो आपका सूत्र क्या होगा, ठीक है, ये सूत्र होता है वाट गुणे घंटे गुणे दिन और बटे में होता है आपका एक हज़ार, ठीक है। तो इसका जो मात्रक आएगा वो यूनिट आएगा, क्या आएगा, यूनिट आएगा, यूनिट में आएगा, ठीक है। अभी मैं और आगे बताऊंगा आपको, इतना ही नहीं करना है, आपको और आगे भी करना है। जैसे वाट कितना है आपका ग्यारह सौ साठ वाट, तो यहाँ पर हम लिखेंगे ग्यारह सौ साठ वाट गुणे घंटे कितने हैं आपको ट्वेंटी वन घंटे हैं, दिन कितना है तीस दिन है, और बटा कितना एक हज़ार है, ठीक है। ठीक है, एक जीरो से एक जीरो गया, यहाँ से भी एक जीरो गया, ठीक है, और कट रहे हैं, हाँ ठीक है, अब नहीं कट रहे हैं, तो इसको हम मान के लगाते हैं, इसको सॉल्व कैसे करेंगे, ये बच गया आपका एक सौ सोलह गुणे ट्वेंटी वन गुणे तीन और यहाँ पर बच गया आपका बटा में दस, ठीक है। तो इसको टोटली को हम लोग गुणा करते हैं, उसके बाद जो भी आते हैं उसको हम हम लोग दस से भाग करेंगे। तो कैसे करेंगे, यहाँ पर चलिए इसको करते हैं, एक सौ सोलह गुणे ट्वेंटी वन और गुणे तीन बटा दस गुणा करते हैं तो यहाँ पर हमें क्या मिलेगा, इक्कीस का पहले गुणा करते हैं इसमें। देखिए गाइस यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नजर आ रहा है, ठीक है। हमने यहाँ पर गुणा करा, एक सौ सोलह का इक्कीस से करा, उसके बाद यहाँ पर हमने किया, ठीक है, और मतलब उसके बाद जो भी आया उसको हमने तीन से कर दिया, आपका इतना आ गया। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे इतना, ठीक है, लिखेंगे आपका सात हज़ार दो सौ चौरासी, सात हज़ार दो सौ चौरासी बटे में दस। जब इसको बदलेंगे तो हो जाएगा आपका यानी कि सात सौ अट्ठाईस दशमलव में चार, ठीक है। ये आपका यूनिट में आ गया, कितना गया, यूनिट में आ गया, आंसर ये नहीं है। अब यहाँ पर आपके बिजली बिल के मास्टर से पूछना पड़ेगा, मतलब आपको बिजली विभाग में जाकर पूछना पड़ेगा या फिर जानना पड़ेगा कि कितने आपके एरिया की जो बिजली खपत है वो कितने रुपए यूनिट है, ठीक है, कितने रुपए यूनिट है। तो आप यहाँ पर अप्रोक्स कितना मान लीजिए, यहाँ पर मान लीजिए लगभग दो रुपये, ठीक है, दो रुपये प्रति यूनिट। अगर आपको दो रुपये प्रति यूनिट बिजली मिल रही है तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, सात सौ अट्ठाईस दशमलव चार गुणे क्या कर देंगे, दो कर देंगे, ठीक है। तो आपका आंसर कितना हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा आठ, आठ दूनी सोलह के छः, दो दूनी चार एक पाँच और सात दूनी चौदह, यानी कि आपका जो बिजली बिल हो जाएगा वो हो जाएगा चौदह सौ छप्पन रुपये आठ पैसे प्रति माह, ठीक है, प्रति मंथ आपको यहाँ पर इतने बिजली के बिल देने पड़ेंगे, ठीक है। यहाँ पर हमने केवल मान कर चला है दोस्तों, आप जब अपने अकॉर्डिंग यानी अपने घर में जितने भी साम, सारे सामान आप यूज़ करते हैं उसको मानेंगे, यानी कि आप एग्जैक्टली नंबर रखेंगे तो आपका जो बिल आएगा वो भी कुछ अप्रोक्स इतना ही आएगा। अगर आप लगभग एक मंथ में, ठीक है, इतने वाट का यूज़ करते हैं, ग्यारह सौ साठ वाट का यूज़ करते हैं, तो आपका जो मंथली बिजली बिल है वो लगभग इतना ही आएगा, चौदह सौ छप्पन रुपये आठ अस्सी पैसे, ठीक है। तो देखिए एक चीज़ और है, यहाँ पर आपके यूनिट जो होगा, ठीक है, मान लीजिए हमने यहाँ पर दो रुपये प्रति यूनिट माना है, आपके एरिया की जो भी बिजली बिल का दर होगा वो आपको बताया जाएगा, आप बिजली विभाग से पूछ सकते हैं, तो वहाँ पर आपके उधर तीन रुपये हो सकते हैं, ढाई रुपये हो सकते हैं, वैसे इतना ज़्यादा नहीं होगा। यूनिट के तौर पर यहाँ पर आपको मैक्सिमम जो है वो चार रुपये मिल जाएंगे, ठीक है, मैक्स चार रुपये होंगे और मिनिमम क्या होंगे, मिनिमम आपको दो रुपये से डेढ़ रुपये मिल जाएंगे, दो रुपये से या एक रुपये पचास पैसे ही मिल जाएंगे प्रति यूनिट के तौर पर, ठीक है। तो फिलहाल दोस्तों उम्मीद है कि आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो अभी से लाइक कर दीजिए यार, क्योंकि बहुत मेहनत करनी पड़ती है आपके लिए एक वीडियो बनाने में। तो यार मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों आप अपना ख्याल रखना और देखते रहना आरवी क्लासेस।